आपका टीचर इम्रान और आज मैं लेकर आयों आपके लिए पहली फाइव मिनिट्स टिप और टिप क्या है सिंपल सा राउंड कॉर्नर्स सिसी में सबको पता है कि हमार पास एक ऑप्शन आता है कि जिसको हम चोटा सरकल आ रहा रहा है तो चीजें कॉर्नर्स जो है राउंड हो जाते हैं लेकिन CS6 पर यह ऑप्शन अवेलेबल नहीं है सो हम क्या करेंगे आई हम देखते हैं हम अगर सबस्ता सबस्क्राइव करें आप इस पॉंड करेंगे सिसी पास लिएक एयार राउंड करा रहे होते हैं और कोई भी और करता है है so best तरीके कार तो यह है कि आप अगर एक corner round करना चाह रहे हैं तो आप एक point add करेंगे किसी भी path पर और इस path को direct selection से नीचे ले आए तक्रीबन तक्रीबन आप समय लें के 45 degree के angle पर अब आपने यह करना है कि pen tool लेकर anchor point tool लेंगे और इसके through इसको drag करेंगे यूँ and यूँ यह होगया आपका एक corner round ठीक है अब आप आपको मुझे पता है मैंने ज़्यादा करनी पड़ेगी यह एक एक point को पकड़ के करना पड़ेगा so यह quite difficult है हाँ definitely अगर आप square या rectangle बना रहे हैं तो आपके पास already एक option है कि आप rounded rectangle ही बना लें ठीक है लेकिन अगर कोई और shape है तो उसके लिए आपको definitely यह तरीके कार use करना पड़ेगा एक उससे ज़्यादा असान तरीके कार मैं आपको बताऊं let's say आपके पास यह एक polygon है और इस polygon में आपको corners round करने है अब देखें अगर तो मैं points add करके करता हूँ तो बहुत ज़्यादा difficult मसला हो जाएगा see this मैंने यहाँ point add किया यहाँ point add किया और इस point को मैंने हटा दिया ठीक है अब आपने anchor point tool लिया और इसके थूप इसको round किया और इसको round किया obviously यह थोड़ा सा मुश्किल सा तरीकेकार है बहुत अजीब सा टेडा मिडा हो जाता है sometimes इतना accurately नहीं आ रहा हो काफी difficult है best तरीकेकार मैं आपनों को भी बता रहा हूँ और वो यह एक है effect ठीक है effect क्या है आपने object बना लिया अपना effects में जाएंगे जो भी value डली होगी आपकी जो last आपने use की होगी वो value डली होगी बाराग आप preview on कर लें और यहां से आप अपने points कम या ज्यादा कर सकते हैं तो यह आपका suppose मैंने 12 points दिया और इसको मैंने ok कर दिया ठीक हैं अब आप देखें तो आपके यह round corners हो चुका है तो हाँ यह option आपके पास CS6 में भी available है अगर आप यहां जाएं इसको select करें और appearance के panel पे तो appearance में आपको यहां पर दिख रहा होगा round corners अगर आप मजीद इसका roundness चेंज करना चाहरे हैं तो आप simply यह करें round corners पे क्लिक करें और फिर से preview on करें और यहां से आप इसकी value मजीद चेंज कर सकते हैं प्लीज अगर आपने एक effect लगा दी है एक बार तो दुबारा effects मत लगाईएगा appearance के panel से आकर कि इसको edit कीजिएगा ठीके जी जब यहां से finalize हो जाए याद रखेंगा कि आप जब चाहें इसको hide भी कर सकते हैं हटा भी सकते हैं लेकिन अब मैं चाहरा हूँ कि यह finalize हो चुका है और मैं इसको permanently रखना चाहरा हूँ तो please object में जाके expand appearance कर दीजेगा that's it आपका rounded corners वाला object ready है so अब जरूरी नहीं है कि आप एक polygon को करो आप किसी भी तरहा के shape को चाहे जितना complex shape हो आप easily round corners कर सकते हैं so let's say यह एक shape है मैंने इसको select किया effects में गया stylize round corners and preview on करें आपको जितना करना है उतना करें and ok करने के बाद see this अगर सही लग रहा है तो सही है select करें इसको object में जाके expand appearance कर दे that's it ठीक है जी so यह थी हमारी 5 minute step और हो सकता है कि कुछ एक आज मिनिट ऊपर नीचे हो गया हो तो यार sorry कर देना I hope यह आपने पसंद आया होगा और अगर पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिएगा और अगर आप में अभी दक subscribe नहीं किया तो प्लीज subscribe कीजिए और देखते रही है मैं बहुत जल्ड नेक्स क्लास में आ रहा हूँ